जातिगत जनगन्ना को लेकर तेजस्वी आदवने की प्रेस कॉन्फरेंस उन्होंने कहा कि जिस तरह से विधान मंदल के द्वारा सर्व सम्मती से जातिगत जनगन्ना को लेकर प्रधान मंत्री से मिलकर ग्यापन सौपने का जो समय मांगा गया है वह समय अभी तक प्रधान मंत्री के द्वारा नहीं मिला है वहीं प्रधान मंत्री विभिन प्रदेशों के मुख्य मंत्री से मिल रहे हैं लेकिन कुछ महत्वपून विशे पर प्रधान मंत्री अभी तक समय नहीं दे पाए हैं आईए जानते हैं तेजस्वी यादव क्या कुछ कह रहे हैं। आईए जानते हैं। आईए जानते हैं। आईए जानते हैं। एक बार दुनी बजने को हुआ। पिछले मौशूब सत्र में आप सब लोगों ने देखा होगा। कि बिना भेख भाव के, बिना मत भेख के, हम लोगों विमान की जिठाए जब दो बार बिहार विहार सभाव से पालत को चुटा है। जातिकर जंगर्णा को रिके के अए अलेही कुमत्रिष्टी में रेक्रुफे सभी निर्फिक 확δα ही जिठाए जोने कारित की बढ़ाए। देख विम्हणती बढ़ांकर केक कुठाए मंत्रिष्टी से को बले हम लोग चरे। और चाते कर जंगेता हुए, कि मां जो रही है, उसको जो है कि लिवामा उनक पहराने का था। अम लोगे इसके बाद, गौंसु कुल संदर में हम कुछ, वाउन सभी विपक्सी दरूदिस साथ, दरूदिसेे सभाद के लिवाम लिवामा जयरि में अगा जयरि वह सभी टताक्रटिक आखे के दिया, आके मां के अपके अध्यों है प्द्धान के बाद के इसे स्भाद के सब्य करेंगे, जार्ट आलिकों वाने जित्वत्त में कि दर्मतर लिख लखे पधान अंत्री जिसे समय मांगा है आज जगवत जो है एक अफ़ा से ज़ादा हो चुका है लेकिन अब तक पधान अंत्री द्वारा समय हम लोगों को जिए मिला हमारी दुस्री ये भी मांग की कि अधर ये मिल सथा बना करें जाकत जगवता कराई है उसी तच पर विहार सरकार भी ऐलान करें कि वो जाकत जगवता है वो कराने का काम है तो पर जान अधर की वंग्डाइ के मुखमिंत्य से मेलते हैं पंजाब के मुखमिंत्य से बिलते हैं और लोगसभा के छुनाओं में जिहार से सबसे जादा 40 में 40 सीथे जो है वो एकिये को देने का काम किया यह नहीं जर्पार सारी सीटे जिस राज उने कुछ निंटी ये सरकार को देने का कानुगी हाती। उस राज के मंत्री उतादेती रिकीश कुमार्ट को समय कुछ में देने लिए उतीजी समझें। लेकिन हम सब लोग चाहते थे। कि हम लोग सब लोग जय आपको विलात हो रहा है। अभी कुछ दित पहले जो है पाल्लेमेंट में एक सवाल उखा गया है। जहां केत्र सरकार के जवाब दिया है। जातिकर चर्गता को लेकरते है। लेटिस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चानल नीशन भारत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाए ताकि कोई खबर छूट न पाए।